नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका neurotherapy प्राचीन उपचार रिसर्च एंड ट्रेनिंग सेंटर के अंदर। मेरा नाम है नीरज, मैं एक न्यूरोथेरेपिस्ट हूँ नई दिल्ली के अंदर। सबसे पहले आपको एक ज़रूरी सूचना देना चाहूँगा कि अगर आप फ्री में neurotherapy का सर्टिफिकेट कोर्स करना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। हम यहाँ पर बात करते हैं पॉइंट टू पॉइंट, और आज हम बात करने वाले हैं पेट में जो अफारा होता है उसके बारे में। आपसे कितना ज़्यादा झूठ बोला जाता है और कितना आपसे सच बोला जाता है, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पेट में अफारा होना, आपको कई दफ़ा ऐसा लगता होगा कि ये चीज़ सही है, इस वजह से मेरे को ऐसा लग रहा है कि मेरे को अफारा हो गया। या हमारे घर में आस पड़ोस में काफ़ी सारे ऐसे लोग होते हैं जो हमें इसके बारे में गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि जब पेट में अफारा होता है तो इसके बारे में कितने तरीके के आपसे झूठ बोले जाते हैं। पेट में गुड़गुड़ होना, अगर पेट में गुड़गुड़ की आवाज़ आ रही है तो इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आपके पेट में अफारा हो रहा है। गैस बनना या गैस होना पेट में, इससे भी इसका कोई लेना देना नहीं होता कि आपके पेट में अफारा है। कब्ज़ होना, कॉन्स्टिपेशन रहना, कॉन्स्टिपेशन एक बिल्कुल अलग चीज़ है, अफारा एक बिल्कुल अलग चीज़ है, तो इससे भी इसका कोई लेना देना नहीं होता है। एसिडिटी, एसिडिटी का भी कोई लेना देना नहीं होता है। अगर आपको एसिडिटी रहती है या एसिडिटी हो जाती है तो ऐसे में आपको अफारा नहीं है, आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम है। पेट दर्द होना, अगर आपको पेट में दर्द होता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको अफारा है। अफारा एक बिल्कुल अलग चीज़ होती है। तो ये तो वो झूठ थे जो अफारा के बारे में बोला जाता है। अब हम इसके सच्चाई के बारे में जान लेते हैं कि अगर आपको सच में पेट में अफारा होता है या बनता है तो उसको आप कैसे पहचानें कि सच में आपको अफारा है। सबसे पहले तो पेट फूलना, आपका जो पेट है वो थोड़ा सा फूल जाएगा पहले के मुकाबले, तो हो सकता है कि आपको अफारा हो। पेट में मरोड़ होना, पेट बिल्कुल ऐसा लगेगा किसी ने मरोड़ दिया है, जैसे हम कपड़ों को निचोड़ते हैं तो इस तरीके का आपको अनुभव हो सकता है, तो वो अफारा हो सकता है। पेट में एक जगह पे दर्द होना, एक खास जगह पे पेट में दर्द होना किसी भी एक जगह पे, तो ऐसा हो सकता है कि आपको अफारा हो उस टाइम पे।
भारीपन होना, पेट में भारीपन लगना, ऐसा लगना आपने कुछ खाया ना हो, आपने कुछ पिया भी ना हो, उसके बावजूद भी ऐसा लगे आपको कि बहुत ज़्यादा पेट भारी हो रहा है, तो उसको भी अफारा ही बोला जाता है। बेचैनी होना, अगर आपको पेट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो रही है और आपको समझ नहीं आ पा रहा है कि अफारा है या कुछ और है और आपको बेचैनी हो रही है, तो इसका मतलब फिर वो अफारा है। तो ये तो वो सच थे जो अफारा के बारे में आपसे बताया है मैंने। अब हम जान लेते हैं कि आप इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले तो इसके लिए घरेलू बहुत सारे उपाय हैं, आप सर्च कर सकते हैं, आप आ, किसी अच्छे आयुर्वेदाचार्य या किसी नेचुरोपैथी वाले से मिल सकते हैं <clears throat> जो आपको इसके बारे में अच्छी राय दे सके कि आपको क्या खाना चाहिए और किस तरीके की लाइफस्टाइल जीनी चाहिए। दूसरा, आप किसी योगा इंस्ट्रक्टर को, इंस्ट्रक्टर को बुला सकते हैं, वो आपको षटकर्म योगा में होता है, वो आपको कराएंगे, उससे भी अफारा में काफ़ी आराम मिलता है और आपको आगे ना उसके चांस होने के काफ़ी कम हो जाते हैं। अब हम आ जाते हैं neurotherapy पे। हमारे यहाँ पर आपको अफारा की अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो पहले ही दिन से रिज़ल्ट मिलना शुरू हो जाता है। हमारे यहाँ पर किसी तरीके का कोई पेन नहीं करवाते, कोई दवाई नहीं देते, कोई इक्विपमेंट्स नहीं देते और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता। और 10 से 15 दिन के अंदर ही आप देखते हैं कि आप काफ़ी हद तक ठीक हो गए हैं। इसके अलावा भी अगर माइग्रेन है या आपको कॉन्स्टिपेशन की कोई प्रॉब्लम है, मसल में पेन है, हाथ पैरों में दर्द रहता है, सुन्नपना रहता है, या जितने भी प्रकार के रोग हैं, हमारे यहाँ पर बिना किसी दवाई, बिना किसी इक्विपमेंट्स के ठीक किए जाते हैं। अगर आप हमारे यहाँ से सर्टिफिकेट कोर्स करना चाहते हैं तो आप इसको भी कर सकते हैं, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसको करके आप अपने घर के लोगों को, अपने आस पड़ोस के लोगों को ठीक कर सकते हैं और उनकी दुआएं ले सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।